अधिवक्ता संचोधन नियम सितंबर 2024 से प्रभावी हो गया है केन सरकार ने इसकी पुष्टी कर दी है इसके अलावा अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर वीडियो में इसी बारे में हम समझेंगे और चड़्चा करेंगे कि कानून और नियाय मंत्राले ने विस्तार में बताया कि संचोधन का उद्देश है 1967 के मूलबूत अधिवक्ता अधिनयम को पुनर जीवित करना था कानूनी समधाय के बीतर कदाचार की समस्या को लेकर इस तरीके के मामले निप्टाने के लिए डिजाइन किया गया है ठीक है केन सरकार की गोशना थी कि अधिवक्ता संचोधन अधिनयम जो 2023 में आया था उसे 30 सितंबर 2024 याद रखेंगा यह 30 सितंबर 2024 से सक्रिय हो गया है यह गोशना अधिनयम की धारा एक क्युप धारा दो के ब्रावदानों के तहट की गई है जो पूरे भारत में कानूनी पेशेवर के शासन में एक महतूर बदलाव है तो बहुत अच्छी शुरुआत है और बहुत नए-नए कानून आ रहे हैं हमारे सामने बहुत नए-नए चीजे लौ में आ रही हैं अधिवक्ताओं को लेकर बहुत नए-नए चीजे हमारे सामने आपको दिखेंगी और इन सब को इमीडियेट इफेक्ट से लागू कर दिया गया है प्रभावी हो गए हैं ये और दोजाट चौबेस सितंबर से लागू कर दिया गया है चीक है तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है इसके लावा हमाये चैनल में आपको वीडियो मिलेगी आडवोकेट्स प्रोटेक्शन आड जिसमें पूरी कंप्लीट डीटेल्स में आपको समझाये जाएगा आप प्ले लिस्ट में जाके देख लीजे ओल्डर वीडियो में जाके देख लीजे आपको मिल जाएगी थैंक यू सो मट प्लीज लाइक सब्सक्राइब टो आज चैनल